हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Haryana Board class 12th का सब्जेक्ट है हिस्ट्री और इसका सैंपल पेपर 2023-24 के सेशन के लिए, यानी मार्च 2024 में जो आपका पेपर आएगा वो कैसा आएगा, किस हिसाब से क्वेश्चंस आएंगे, कई सारे जो क्वेश्चन है वो नए पैटर्न पे देखने को मिल रहे हैं, वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में कवर करेंगे। शुरू करते हैं वीडियो को। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL class. लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले बता दूं, अगर आपको क्लास ट्वेल्थ के किसी भी सब्जेक्ट के सैंपल पेपर के सॉल्यूशन की वीडियो देखनी है या फिर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो देखनी है, डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप कर सकते हो। और अगर आपको सैंपल पेपर विद आंसर की, की जो है पीडीएफ डाउनलोड करनी है या फिर ओल्ड क्वेश्चन पेपर की पीडीएफ चाहिए या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करने हैं तो आपको जो है वेबसाइट बता देता हूँ, C C L chapter dot com. इस वेबसाइट पर आपको Haryana Board के सारे सॉल्यूशंस मिल जाएंगे देखने को, तो ज़रूर से विजिट कर लेना। वीडियो के लास्ट में मैं विजिट करके भी दिखा दूंगा कैसे क्या कहाँ पर आपको यूज़ करना है, इसको कहाँ पर क्या क्या चीज़ें मिलेंगी। अब शुरू करते हैं पेपर को। जो पेपर आएगा वो आएगा 80 मार्क्स का, टाइम मिलेगा हमको 3 घंटे, क्वेश्चंस मिलेंगे टोटल 34। अब 12 पन्नों का पे, पेपर जो आएगा उसमें कहीं थोड़े से एमसीक्यू आएंगे स्टार्टिंग में, फिर जो है छोटे क्वेश्चन बड़े क्वेश्चन, ऐसे करके जो आपको क्वेश्चंस यहाँ पे टोटल दिए जाएंगे। अब देखो यहाँ पे इनके स्टेटमेंट के हिसाब से आपको 8 तो मिलेंगे एमसीक्यू। वैसे तो कह तो रहे हैं ज़्यादा, मतलब लिख रहे हैं ये लोग कि भैया आपको जो है 21 तक में मिलेंगे, यानी कि टोटल जो 1 मार्क्स के क्वेश्चन होंगे वो 21 होंगे, लेकिन उसमें 8 मिलेंगे एमसीक्यू, मतलब 3 मिलेंगे आपको जो है यहाँ पे असर्शन और रीजन टाइप के क्वेश्चन जो कि न्यू है उनको हम करेंगे, और बाकी जो आपको मिलेंगे फिल इन द ब्लैंक या वन वर्ड टाइप के आंसर जिनमें आपको देने रहेंगे। ठीक है, समझ गए। बाकी बड़े क्वेश्चन है वो तो स्टैंडर्डली रहते हैं, दो चार जो क्वेश्चन देने होते हैं इनको वैसे रहेंगे। अब देखते हैं सेक्शन ए, यानी कि खंड का है, मैं दोनों मीडियम में कराऊंगा ताकि सबको समझ आ जाए अच्छे से। हड़प्पा किस नदी के तट पर स्थित है? आसान है ये तो बिल्कुल। On which river bank Harappa is situated, कौन सी नदी है वो? वो है रावी रिवर, रावी नदी। मौर्य साम्राज्य का संस्थापक कौन थे? तो कौन थे वो? वो थे चंद्रगुप्त मौर्य, और हिंदी वाले भी वो emperor of Mauryan empire Chandragupta Maurya. Manusmriti का रचनाकाल क्या था? तो क्या था वो रचनाकाल? What was the composition period of Manusmriti? इसका जो है हमको टाइम पीरियड पूछा गया है, वो टाइम पीरियड था 200 BCE से लेके 200 CE तक, ईसा पूर्व से 200 ईस्वी तक। जातकों की भाषा क्या थी? What was the language of Jataka? जो जातक कथाएं वगैरह ना उसमें शायद ये, तो उनकी जो भाषा है वो कौन सी थी? पाली भाषा।
पाली लैंग्वेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इब्न बतूता ने भारत में कौन सी वस्तु विचित्र लगी, मतलब कौन सी चीज थी अजीब लगी? Which thing Ibn Battuta found strange in India, तो कौन सी चीज लगी थी उसको? वो वो लगा था कोकोनट भी और साथ में पान भी, जिसको यहाँ पे बीतल बोला जा रहा है। ए और बी दोनों, यानी ऑप्शन हमारा ऑप्शन सी हो जाएगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सूफी आंदोलन कौन सा सिलसिला अधिक लोकप्रिय हुआ? विच चेन सिलसिला, चेन मतलब सिलसिला ही होता है, हिंदी में सिलसिला बोलते हैं, of Sufi movement become popular in India, तो कौन सी हो गई थी वो? वो हुई थी यहाँ पे चिश्ती वाली, चिश्ती, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गजपति की उपाधि कहाँ के शासक धारण करते थे? तो कहाँ के गजपति कौन लगाता था? उड़ीसा के शासक लगाया करते थे। उड़ीसा गजपति का टाइटल जो लगाते थे गजपति। शाह नहर की मरम्मत किसने करवाई थी? Who got the Shah canal repaired, तो शाह नहर किसने ठीक कराई थी? वो थी शाहजहाँ ने, शाहजहाँ। नेक्स्ट जो आएंगे, देखो आठ जो आ गए हमारे एमसीक्यू, उसके बाद में जो आएंगे वन वर्ड टाइप के क्वेश्चंस। मोहनजोदाड़ो का शाब्दिक अर्थ क्या है? मोहनजोदाड़ो का शाब्दिक अर्थ होता है मृतकों का टीला, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आपने इंग्लिश में भी पढ़ा होगा, मेरे देखो इंग्लिश और हिंदी में थोड़ी दिक्कत तो रहती है यार, अब एक ही मीडियम करा सकते हैं हम प्रॉपरली, है ना, दोनों मीडियम कराने में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लग जाता है और कुछ नहीं है। बाकी देखो आपको ऐसा नहीं है कि आपको कोई दिक्कत होगी, आप आंसर की वगैरह देख लेना। वैसे आपने पढ़ा होगा तो समझ आ जाता है, इतना तो मुश्किल भी नहीं है, ठीक ठाक अगर मैं बता देता हूँ समझ आ जाता है इतना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभिलेख शास्त्र किसे कहते हैं? इंस्क्रिप्शन, यानी कि अभिलेख उन लेखों को कहते हैं जो पत्थर पर या धातु या मिट्टी के बर्तन जैसी कठोर सतह पर खुदे होते हैं, यानी कि जैसे पहले के आदिवासी लोग थे ना, वो करते थे ऐसी चीज़ें, उनको अभिलेख कहा जाता है, जो हार्ड चीज़ पर मिलती है, कागज़ पर नहीं मिलती जो चीज़ें, ठीक है, उनको हम इंस्क्रिप्शन बुलाते हैं। कुंती और निषादी किसकी रचना है, ये इसको किसने लिखा था? इसको लिखा था महाश्वेता देवी ने। जैन धर्म के पहले तीर्थकर कौन थे? ऋषभदेव थे। और अगर चौबीसवें पूछा जाए सबको पता होगा ना, महावीर, जैन महावीर। इब्न बतूता नारियल की तुलना किससे करता है? क्योंकि उसको अजीब सा लगा था तो वो उसकी कंपैरिजन करता है मानव के सिर से, खोपड़े से। सूफी संत के निवास स्थान को खालिस्तान कहा जाता है। The above of Sufi sant was known as, उसको हम क्या कहते हैं? खानका कहते हैं, खानका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दामिनी को नामक भूभाग पर खालिस्तान को बसाया गया, तो किसको बसाया गया था? संथालों को बसाया गया था। संथाली आएगा इंग्लिश में भी सेम। देखो हिंदी और इंग्लिश में ना हिस्ट्री में ज़्यादा चेंजेस हमें देखने को नहीं मिलते, सेम ही वर्ड लिखने रहते हैं। जैसे मैं बोलता हूँ संथाल, आप समझ जाओगे संथाल की हम बात कर रहे हैं, संथालों के बारे में आपने पढ़ा हुआ है, तो ये आसान होता है, इसीलिए मैं दोनों में लिख के नहीं दिखा रहा सारी चीज़ें, आसान है, ये चीज़ आपने पढ़ी हुई है already. Fill in the blank को बंगाल आर्मी की पौधशाला कहा जाता था।
तो किसको कहा जाता था? अवध को। अवध जो साम्राज्य था उसको कहा जाता था। गांधी जी द्वारा खालिस्तान और खालिस्तान नामक दो समाचार पत्र निकाले गए। तो एक तो था यंग इंडिया, एक था हरिजन। स्पेलिंग इंग्लिश हिंदी दोनों में सेम ही है इसकी भी। खालिस्तान को आधुनिक मनु एवं भारतीय संविधान का पिता कहा जाता है। वो कहते हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को, बी आर अंबेडकर भी लिख देते हैं हम, modern Manu and father of Indian constitution. उसके बाद में जो आपको क्वेश्चंस मिलेंगे देखने को वो है यहाँ पे असर्शन रीजन बेस्ड क्वेश्चन। इनको थोड़ा अच्छे से समझना है आपको, ध्यान देना है इस पे। आपको क्या दिया जाएगा, आपको दो स्टेटमेंट दी जाएंगी, पता लगाओ दोनों सही हैं। उसके बाद यहाँ पे रीजन देखना है, अगर गलत नहीं निकलती कोई भी तो सही व्याख्या रिलेशन बनता है या फिर नहीं बनता है, वो चीज़ें हमको देखनी है। चलो हम समझने की कोशिश करते हैं एक बार, फिर हमें समझ में आएगा कैसे अटैम्प्ट करना है। 10 मई अठारह सौ सत्तावन की दोपहर के बाद मेरठ छावनी में सिपाहियों ने विद्रोह कर दिया। क्या यह सही बात थी? बिल्कुल। फिरंगियों का सफाया करने के लिए हिंदी, उर्दू और फारसी में अपीलें जारी होने लगी लगे, तो ये भी बात सही है। दोनों स्टेटमेंट सही है। अब हम देखेंगे कि क्या इसका इससे कुछ लेना देना है। हम बोल रहे हैं कि भैया 10 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ छावनी में सिपाहियों ने दंगे कर दिए, क्योंकि भैया उनके जो है ये लैंग्वेज के हिंदी, उर्दू और इनमें अपीलें जारी होने लग गई, ये सारे पंगे होने लग गए। यही वो कारण था जिसकी वजह से उन्होंने दंगे कर दिए थे। तो क्या ये बात सही थी? तो बिल्कुल यही वो रीजन था, क्योंकि हुआ क्या था, वो बंदूकों का चक्कर हुआ था ना, कुछ चर्बी वाले कारतूस वगैरह वो सीन हुआ था। तो ऐसे ही जो है यहाँ पे दंगे वगैरह हुए, फिर जो है उनके ऊपर कंप्लेंट आई, अपील वगैरह जारी हुई, वही सारी चीज़ें आपको टोटल देखना है। बस इसका आपस में कुछ लेना देना है या नहीं है। बस लेना देना सा लगता है तो सही व्याख्या है, और नहीं लगता तो भाई सही व्याख्या नहीं है। कुछ क्वेश्चन आएंगे अगर हमारे पास में बिना लेने देने वाले तो हमें थोड़ा अच्छे से समझ आएगा। इंग्लिश वाले भी देख लो। Late in the afternoon of tenth May 1857 the sepoy in the canton cantonment of Meerut broke out in mutiny. अब ये जो स्टेटमेंट है ये सही है। उसके बाद हमें देखना है the extremate the Firangis proclamations were put in Hindi, Urdu and Persian language. तो ये चीज़ें हमको ये स्टेटमेंट पढ़नी है पहले। अगर कोई सी गलत होती है तो वो हमें यहाँ पे पता लग जाएगा, गलत नहीं होती है तो हमें थोड़ा सोचना पड़ेगा। बीसवां क्वेश्चन देखते हैं। बीसवां क्वेश्चन है हमारे पास में, 12 मार्च 1930 को गांधी ने साबरमती आश्रम से दांडी यात्रा की शुरुआत करी। हाँ भाई सही, उधर से तो करी थी। नमक सत्याग्रह के सिलसिले में लगभग साठ हजार लोगों को गिरफ्तार किया गया, जिसमें गांधी जी भी शामिल थे। अब ये जो है इन्होंने बातें बोली है, ये भी सही है, ये भी सही है, दोनों स्टेटमेंट सही हैं हमारी। अब अगर हम देखें दोनों में बात किसकी हो रही है, साबरमती आश्रम बोल रहे हैं कि इस तारीख को जो है गांधी ने साबरमती आश्रम से जो है दांडी यात्रा की शुरुआत करी थी और उसके पीछे कारण था नमक सत्याग्रह। नमक सत्याग्रह तो बोलते हैं जो साबरमती आश्रम से दांडी के मार्च तक वो गए थे, दांडी समुद्र का जो है किनारा है वहां तक गए थे, तो वो उसको क्या बोल रहे हैं, नमक सत्याग्रह तो बोलते हैं। और उसी के सिलसिले में फिर अंग्रेजों ने गिरफ्तार कर लिया, तो इसका इससे लेना देना है, तो ये इसकी सही व्याख्या है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है हमारे पास में 16 अगस्त 1946 के दिन को मुस्लिम लीग ने एक प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस के रूप में मनाने का आह्वान किया था। क्या किया था? हाँ किया था, सच्ची बात है। कांग्रेस ने दो राष्ट्र के सिद्धांत को स्वीकार किया। क्या कांग्रेस ने ऐसा किया था? देखो अब आपको सोचना है ये चीज़ कि ये सही है या नहीं है। तो कांग्रेस ने दो राष्ट्र के सिद्धांत को स्वीकार किया नहीं किया, उन्होंने मना कर दिया था। और उसके बाद क्या हुआ? दंगे, है ना। तो ये सीन है। अब इन्होंने माना नहीं था, दंगे हुए, दंगों के बाद अलग सीन हुआ। तो लेकिन इस टाइम के हिसाब से देखें तो यहाँ पे जो स्टेटमेंट दी जा रही है वो बिल्कुल बाकायदा सही नहीं बैठते, कांग्रेस ने ऐसा कुछ भी नहीं माना था, ये बात नहीं मानी थी। अब ये जो है हमारा आर वाला गलत है, तो हमें देखना है कौन से में है, सी ऑप्शन में। ए तो सही है लेकिन आर सही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वो आएगा हमारे पास में बाद में आएगा सेक्शन बी। सेक्शन बी में हमको तीन नंबर के क्वेश्चन मिलेंगे और जिसमें आपको पहले क्वेश्चन में ऑप्शन देखने को मिलेगा और बाकी क्वेश्चन आपको ऐसे ही अटेम्प्ट करने हैं। और एक क्वेश्चन में और आपको ऑप्शन देखने को मिला, टोटल दो ऑप्शन मिलेंगे। मेजोरिटी ऑफ पेपर में ऐसा ही है, दो मतलब हर एक सेक्शन में दो दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं हमको क्वेश्चन पे। सेक्शन सी में आपको पहले क्वेश्चन में ऑप्शन मिलेगा, दूसरे क्वेश्चन में, तीसरे में, चौथे में। क्या बात है भाई, ऑप्शन ही ऑप्शन, मजे हो गए तुम्हारे। उसके बाद ये वाला जो पोर्शन है खंड ग, ये भी Haryana Board में पहली बार है, इससे पहले ऐसे क्वेश्चन भी नहीं आए। क्या बात है। अब ये देखो, ये वाला जो पोर्शन है इकतीसवां क्वेश्चन है ये वाला, उसके बाद में बत्तीसवां क्वेश्चन है, ठीक है, और उसके बाद तैंतीसवां क्वेश्चन भी है, तो और उसके बाद ये सेक्शन खत्म हो जाएगा। अब ये टोटल तीन क्वेश्चन है जो कि आपके बारह मार्क्स के रहेंगे। इस पहरे को समझ लो, देखो हिंदी में पढ़ लेना, इंग्लिश वाले भी दिमाग खराब मत करना अपना। कुल मिला के आपको स्टोरी लाइन समझनी है, उसके बाद में आपको विचार करके, जैसे आपने बुक में से अनसीन पैसेज करे हैं ना, पढ़े होंगे इंग्लिश में अनसीन पैसेज वगैरह कैसे अटेम्प्ट करते हैं, वैसा सा ही है, लेकिन थोड़ा सा आपको दिमाग भी लगाना पड़ेगा। सारे क्वेश्चनों के आंसर यहाँ नहीं मिलेंगे, लेकिन कुछ के मिल जाएंगे तो अच्छी बात है। अब यहाँ पे देखो आपको टोटल तीन क्वेश्चन दिए जाएंगे। तीन क्वेश्चंस में से पहला क्वेश्चन होगा आपका दो नंबर का और बाकी के होंगे एक के नंबर के। भले ही उसका आंसर आपको पहरे में मिले या ना मिले, उससे आपको लेना देना नहीं है। पहला क्वेश्चन का जो आंसर है वो दो नंबर का रहेगा। अब बोलोगे सर एक ही वर्ड का आंसर हुआ तो, हाँ भले ही एक वर्ड का आंसर हो फिर भी आपको टीचर को दो नंबर देने पड़ेंगे, ये चीज़ ध्यान रखना तुम।
अब पाटलिपुत्र का इतिहास, तभी मैं बोल रहा हूँ ये बहुत आसान है, इनसे डरना नहीं है बिल्कुल। देखो पहरे को पढ़ते हैं, समझते हैं सारी चीज़ें। प्रत्येक नगर का अपना इतिहास था। उदाहरण के तौर पर पाटलिपुत्र का विकास पाटिल ग्राम नाम के गांव में हुआ था। फिर पांचवी सदी ईसा पूर्व में मगध शासकों ने अपनी राजधानी राजगाह को हटाकर इसे बस्ती में लाने का निर्णय कर लिया और इसका नाम बदल दिया गया। जब चीनी यात्री स्वेन सांग सातवीं सदी में भारत आया, यहाँ आया, ये चाइनीज था, तो इसने इसे यह नगर खंडर में बदल इसे यह नगर खंडर में बदला मिला, यानी कि ये खत्म हो चुका था जो शहर जिसको ये देखने आया था। अब हमसे पूछा जा रहा है कि मगध की पहली राजधानी कौन सी थी। ठीक है, इसको साफ कर देता हूँ थोड़ा सा। मगध की पहली राजधानी कौन सी थी, तो वो कौन सी थी? राजगाह। बोल तो रहे हैं राजधानी राजगाह को हटाकर इसे बस्ती में लाने का निर्णय किया गया। पाटलिपुत्र को मगध की राजधानी कब बनाया गया? कब बनाया गया? हाँ, इन्होंने बोला तो है पांचवी सदी में। किस चीनी यात्री ने सातवीं सदी में भारत की यात्रा की? किसने करी थी? चीनी यात्री स्वेन सांग ने। ठीक है, आपको बस नाम लिखना है स्वेन सांग। ठीक है, अब एक एक वर्ड का आंसर है। अब आप बोलोगे सर चार नंबर दे देंगे टीचर, बिल्कुल टीचर को देना पड़ेगा, इसमें धोखा नहीं कर सकते टीचर आपके साथ में। आपका आंसर सही होना चाहिए, बस आप आराम से पढ़ लेना। अब देखो हिंदी में पढ़ लिया आंसर, हिंदी में भले ही ढूंढ लिया आपने, कोई दिक्कत नहीं है। इंग्लिश वालों को भी दिक्कत नहीं आएगी फिर इंग्लिश में अगर आप अटैम्प्ट करोगे, हिंदी में पढ़ लो पैरे को, फिर इंग्लिश में मिल जाएगा answer. First capital of Magadh आपको पता है राजगाह है ना, ये लिख दो स्पेलिंग, स्पेलिंग भी गलत नहीं होनी चाहिए फिर तुम्हारी। Pataliputra establish the capital of Magadh when, कब की थी? फिफ्थ सेंचुरी बीसी। जो लिख रखा है इन्होंने वही टेप दो, तुम दिमाग मत लगाना फालतू। चाइनीज पिलग्रिम कौन था? चाइनीज पिलग्रिम था स्वैन जैंग, स्वेन सांग। सांग क्यों बोलते हैं भाई इसको, पता नहीं, इंग्लिश के अपने स्वैग चल रहे हैं यहाँ पे। चलो ऐसे ही जो है नेक्स्ट चैप्टर, सॉरी नेक्स्ट पहरा देखते हैं। नेक्स्ट पहरे को भी अटेम्प्ट करके दिखाता हूँ मैं। देखो इत-, इसकी श्योरिटी नहीं है कि सारे आंसर इसमें मिलेंगे, बट मेजोरिटी ऑफ आंसर आपको इसमें देखने को मिल सकते हैं। इस वाले को देखते हैं। देखो विजयनगर के सबसे प्रसिद्ध शासक था शासक कृष्ण देवराय। शासनकाल दे रखा है, इसमें शासन कला के विषय में अमुक्त मलयद नामक तेलुगु भाषा में कृति लिखी। व्यापारियों के विषय में उन्होंने कहा, एक राजा को अपने बंद बंदरगाहों को सुधारना चाहिए। सुदूर देशों के व्यापारियों जो हाथियों और अच्छे घोड़ों को आयात करते हैं, उनको रोज बैठक में बुलाकर तोहफे देकर और उचित मुनाफे को स्वीकृति देना चाहिए, ऐसा कुछ ये बोल रहे हैं। अब हमें बताना है क्या क्या चीज़ें हैं, देखते हैं। विजयनगर का सबसे प्रतापी शासक किसे माना जाता है, जिसका हम इसमें नाम पढ़ के आए हैं, शासक कृष्णदेव राय। अमुक्त मलयद की रचना किसने करी थी, देखते हैं किसने करी थी। ये रही वो नामक तेलुगु की रचना करी में शासन कला के विषय में, तो किसने करी थी ये। अब यहाँ पे आपको थोड़ा सोचना पड़ेगा, ये लॉजिकल क्वेश्चन है। पहले वाले का आंसर आपको आसानी से मिल गया, भले ही मिल गया दो नंबर का वो। अब इसमें किसकी बात कर रहे हैं हम, कृष्णदेव राय की, उसी ने तो लिखी थी किताब भी, तो उसने, ठीक है, उसका नाम लिखना बाकायदा आपको, कृष्णदेव राय।
ये जो किताब है इसके लेखन ने राजा को किससे मधु संबंध स्थापित करने की सलाह दी? किससे कर बोल रहे हैं ये? व्यापारियों से, जो हाथी घोड़ों का आयात करते हैं। आपको सीधा लिख देना बस व्यापारियों से, फालतू बकवास नहीं टेपनी उधर। तो इस तरीके से आपको अटेम्प्ट करने हैं आंसर। I hope कर लोगे ये। बारह नंबर आपके यहाँ से कटने नहीं चाहिए, एक भी नंबर, ध्यान रखना इस चीज़ का, मैं पहले ही बता रहा हूँ। बहुत आसान पेपर आएगा, जो हिस्ट्री से डर रहे हैं पास होने की तो टेंशन ही भूल जाओ तुम, जब ये क्वेश्चन Haryana Board ने ऐड करे हैं। अब मुझे नहीं पता वो क्या सोच रहे हैं, बट अब की बार नंबर बढ़िया आने चाहिए तुम्हारे हिस्ट्री में। उसके बाद आएगा सेक्शन डी। सेक्शन डी में आपको जो है मैप दिया जाएगा, मानचित्र कार्य। जैसे यहाँ पे दे रखा है लोथल एक हड़प्पा स्थल है, उसको मैप पे मार्क आउट करो। कालीबंगा को हड़प्पा स्थल है, हड़प्पा स्थल जरूर याद रखना, इस पे से क्वेश्चन आता है, हर बार आता है। और इसकी जो लोकेशन है दो चार है पॉपुलर सी, उनको याद रखना। लोथल जो है शायद ये गुजरात के पास था, कालीबंगा मेरे को ध्यान नहीं किधर है अभी। मेरठ, मेरठ जो है यहाँ पे जो है दंगे वगैरह हुए थे। रेवाड़ी ये हरियाणा में पड़ती है। ये हरियाणा जो रेवाड़ी से है ना उनको तो टेंशन ही नहीं है भाई, मतलब ऐसा पेपर आ जाता है ना। या फिर जो है जैसे जो मेन में दंगे हुए ना आपके हरियाणा के अंदर, उनका ध्यान रखना। एक जो लोकेशन है वो हरियाणा से देते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम. तो हरियाणा में जो जो प्लेसेज है जहाँ पे बड़े दंगे हुए हैं, चैप्टर्स में आपने पढ़े होंगे, उनकी लोकेशन याद रखना, ठीक है। अब हो सकता है अगर जैसे मान लो पानीपत में भी लड़ाई हुई थी या फिर बाकी जगह पे भी हुई, तो आपको ध्यान रखना है। अब दूर वाले जैसे दूर के स्टूडेंट है जो जो पानीपत के आसपास के नहीं है, तो उनको थोड़ी सी दिक्कत होगी, लेकिन उनको इतनी टेंशन नहीं लेनी, क्योंकि जो मैप आएगा उसमें अंदाजा सा होना चाहिए, बस इधर सी है तो वहीं से टेप दो, ठीक है। बस ये मत करना दूसरे स्टेट में पहुंचा दिया तुमने उसको, ठीक है। ऐसे जो आपको क्वेश्चन मिलेंगे चार क्वेश्चन, जो कि आपके कितने नंबर के रहेंगे, चार नंबर के। एक नंबर का रहेगा ये फालतू सा क्वेश्चन। इसमें क्या करना है, आपको एक मैप दिया जाएगा, खुद ही देंगे छाप के प्रिंटेड मैप, उसमें जो है दो लोकेशन दी जाएंगी ए और बी, पहचान कर इनके नाम लिखने हैं। इनमें से एक स्थल गांधी जी के आंदोलन से संबंधित है और दूसरा स्थल उन्नीस तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस की घटना से संबंधित है। मैं आंख बंद करके बता दूंगा ऐसे तो, ठीक है। तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को क्या हुआ था, याद करो वो घटना। तो अगर वो घटना आपको याद आ जाती है तो दिक्कत की क्या बात है। और दूसरा है गांधी से, दोनों का आपको ढूंढना है। ये आपको मैप दे रखा है, देखो ये है बी, ये है ए। यहाँ पे क्या हुआ था, जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ था, तभी इन्होंने डेट दी हुई है। बी में यहाँ पे ये कौन सी जगह है ये ध्यान पता लगा लो। और उसके बाद में गांधी ने यहाँ पे क्या करा था, कौन सी मूवमेंट करी थी, उससे पता लगा लो। यहाँ पे शायद मेरे हिसाब से एज my assumption यहाँ पे चौरी चौरा कांड हुआ था, तो जो आंदोलन चल रहा था उसमें, तो वो जगह यहाँ पे हो सकती है, प्रोबेबली यहीं कहीं थी वो जगह जहाँ तक मुझे ध्यान है, ठीक है। तो बाकी और कुछ भी हो सकता है, लेकिन मेरे हिसाब से यूपी में यही बड़ा कांड हुआ था। जो भी बड़े इवेंट हुए ना किसी भी स्टेट में, उसी के बिहाफ पे पूछेंगे, ऐसा नहीं है कुछ भी पूछ लेंगे मुंह उठा के। जो बड़े इवेंट है जिन्होंने कुछ बदल दिया है, कुछ मेजर चेंजेस हुए हैं जिसकी वजह से, तो उन्हीं के बारे में आपको ये मैप दिया जाएगा, ऐसे वाला मैप छोटका मतलब ए भी भर, भरा हुआ, तो उस चीज़ का ध्यान रखना, ठीक है। और बाकी के जो ऊपर वाली लोकेशन है वो आपको रैंडमली मिल सकती है, मैंने बता दिया किस हिसाब से मिलेंगी। बाकी मैं जो है ना इंपॉर्टेंट मैप या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एमसीक्यू वगैरह सारी चीज़ें आपको फाइनल एग्जाम से पहले प्रोवाइड करा दूंगा इसी चैनल पर, ताकि आपका जो स्कोर है वो फुल टू फुल रहे, नंबर ना कटने पाए, ठीक है। बाकी आपकी मेहनत के ऊपर, आप करते हो नहीं करते हो मेहनत। चलो अब ख़त्म करते हैं इस वीडियो को। पेपर हमारा कंप्लीट हो चुका है और अब देखते हैं अगर आपको आंसर की डाउनलोड करनी है पेपर की, वो कहाँ से करोगे। तो आपको जो है अगर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए वो यहाँ पे मिलेंगे। पहले बता देता हूँ जाना कहाँ है। गूगल पे जाओ, CCL Chapter ये नाम सर्च करो, वेबसाइट खुलेगी और वो वेबसाइट है ये वाली, ठीक है। मैं हर एक वीडियो में बताता आ रहा हूँ, फिर भी पता नहीं तुम कहाँ अटक जाते हो यार। बोलते हो कि सर हमें, हम अटक गए, हमें पहुँचना नहीं आ रहा, पता नहीं कहाँ जाना है। अपने मोबाइल का ब्राउज़र खोलो, उसमें जो है सर्च करो CCL Chapter, ऊपर ही वेबसाइट आएगी, उसको खोल लो। मोबाइल में खोल लो, तीन डंडे से मिलेंगे, उन पर क्लिक मार लो, ये चीज़ें दिख जाएंगी आपको, ठीक है। उसके बाद अगर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए तो यहाँ मिलेंगे, सैम्पल पेपर विद आंसर की चाहिए यहाँ पे, ओल्ड क्वेश्चन पेपर 16 से लेके 23 तक के सारे पेपर मिलेंगे यहाँ पर। और पेपर डिजाइन या सिलेबस वगैरह देखना वो यहाँ पर। न्यूज़ के अंदर, न्यूज़ सेक्शन के अंदर कोई भी एडमिट कार्ड आता है, कोई अपडेट आता है, मेजर अपडेट, वो यहाँ पे मिलता है और रिजल्ट आएगा तो वो यहाँ पे अपडेट कर दिया जाएगा। सारी चीज़ें मिलेंगी इसी वेबसाइट पर। और अगर हम किसी सब्जेक्ट का पेड मटेरियल बनाते हैं, प्रीमियम मटेरियल, तो वो यहाँ पर मिलेगा। ज़्यादा नहीं बना रहे, लेकिन हाँ जो भी बनाएंगे वो यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हो, बहुत हेल्प मिलेगी उस चीज़ से भी आपको। चलो I hope समझ में आ गया होगा। इस वेबसाइट पे विजिट जरूर कर लेना, एग्जाम टाइम में आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है इस वेबसाइट से। मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।